जय हिंद साथियों, COMMANDO ACADEMY में आप सभी का हार्दिक अभिनंदन। भारतीय इतिहास के सामान्य परिचय के बाद में आज हम भारतीय इतिहास के जानने के स्रोत, जो भारतीय इतिहास के जानने के मुख्य सोर्स है, इन पे हम चर्चा करेंगे कि किन किन चीज़ों से भारतीय इतिहास को जाना जा सकता है, समझा जा सकता है। देखिए, किसी भी इतिहास को जानने के निश्चित स्रोत होते हैं। जैसा कि हमने पिछली क्लास में जाना कि इतिहास के जानने के स्रोत में जो साहित्यिक स्रोत है, पुरातात्विक स्रोत है या विदेशी यात्रियों का विवरण है, ये सारी चीजें जो हमें आज से हजारों वर्ष पहले की, आज से कई वर्षों पहले की घटनाओं से हमें अवगत कराती है, जो एक तरह से इतिहास के जानने का एक सटीक और ऑथेंटिक प्रमाण है, इन सब पे हम चर्चा करेंगे। और यहाँ से बहुत सारी चीजें पूछी जाती है इतिहास के स्रोत में, जैसे धार्मिक ग्रंथ कई बार पूछ लिए जाते हैं, वेदों के बारे में पूछ लिया जाता है, उपनिषदों के बारे में पूछ लिया जाता है, महाकाव्यों के बारे में पूछ लिया जाता है, पुराणों के बारे में पूछ लिया जाता है, या जो ऐतिहासिक ग्रंथ है जो इतिहास से संबंधित है, केवल किसी धर्म विशेष से संबंधित नहीं है, जैसे चाणक्य की रचनाएँ हैं, कालिदास की रचनाएँ हैं या अन्य साहित्यकारों की रचनाएँ हैं, या विदेशी यात्रियों का जो ब्यौरा है, जैसे भारत में समय समय पर जो विदेशी यात्री आए, यूनान से जो विदेशी यात्री आए, चाहे मेगस्थनीज की बात करें हम, टॉलमी की बात करें, प्लिनी की बात करें, या चीनी इतिहासकारों की बात करें, फायान वेनसांग की, या अरबी इतिहासकारों की, तो जो जो ये विदेशी इतिहासकार भारत आए, इन्होंने जो महाकाव्य लिखे, उन महाकाव्यों में उस समय की ऐतिहासिक घटनाओं का वर्णन मिलेगा। जैसे एक छोटा सा उदाहरण मैं आपको बताता हूं कि जैसे एक अरबी इतिहासकार आया अल-बरूनी, और उसने जो किताब लिखी तहकीक ए हिंद, तो उस तहकीक ए हिंद में मध्यकालीन जो एक तरह से सामंती व्यवस्था है, सामाजिक व्यवस्थाएं हैं, उनका उल्लेख मिलता है। जैसे फायान की रचना है फोको की, तो उसमें भी गुप्त काल की बहुत सारी घटनाओं का उल्लेख मिलता है। वेनसांग की सीयू की है, तो उसमें हर्षवर्धन की उपलब्धियों का, बौद्ध धर्म के प्रचार का, इन सारी चीजों का वर्णन मिलता है। भारतीय शिक्षा पर प्रकाश डाला गया है। या जो मेगस्थनीज आया तो उसमें मौर्यकालीन और विशेषतः भारतीय समाज पर प्रकाश डाला गया है। तो इन सारी चीजों के बारे में आज हम सोर्स के रूप में पढ़ेंगे। यहाँ जो आप लोगों के विशेषतः SSC GD में जो बेसिक प्रश्न आते हैं, वो बेसिक प्रश्न हम तैयार करेंगे कि धार्मिक ग्रंथों के बेसिक प्रश्न किस प्रकार के पूछे गए हैं, वेदों से जुड़ा हुआ जैसे प्रश्न कैसा पूछा गया है, उपनिषदों से जुड़ा हुआ प्रश्न जो किस प्रकार का पूछा गया है, ये सारी चीजें आज हम इतिहास के स्रोत के रूप में देखेंगे। चलिए तो क्लास शुरू करते हैं। इतिहास जानने के स्रोत, इतिहास जानने के स्रोत किन किन चीजों से एक तरह से इतिहास को समझा जा सकता है। वैसे मैंने आपको शुरू में बताया कि इतिहास जो है, या यूँ नहीं कह सकते कि भाई ये केवल एक कहानियों का विषय है या एक मनगढ़ंत बातों का एक सब्जेक्ट है, ये भी बिल्कुल एक साइंटिफिक सब्जेक्ट है। इतिहास विज्ञान है, न कम न अधिक, यानी निश्चित रूप से इसमें भी जो आंकड़े, जो चीजें, जो घटनाएँ, जो कहानियाँ हम पढ़ते हैं, उनका कोई ना कोई प्रमाण है। अनर्गल बातों का सब्जेक्ट नहीं कह सकते इतिहास। इतिहास उन्हीं चीजों को स्वीकार करता है जिसका बाकायदा कोई ब्यौरा हो, जिनका कोई ऑथेंटिक प्रमाण हो, उन्हीं चीजों को इतिहास जो है वो अंगीकृत करता है। तो कौन-कौन से सोर्स है इतिहास के जानने के, वो सारी चीजें देख लेते हैं। सबसे पहले भारतीय इतिहास की जहां तक बात करें, प्राचीन भारतीय इतिहास की जहां तक बात करें, तो उनमें जो सबसे पहली चीज जो इतिहास के स्रोत के रूप में है वो है साहित्य। और साहित्य में आपको ध्यान रखना है, दो भागों में इसको हम बांट सकते हैं। एक तो धार्मिक साहित्य, धार्मिक साहित्य, धार्मिक साहित्य, और दूसरा ऐतिहासिक साहित्य, ऐतिहासिक साहित्य। अब यहां ऐतिहासिक साहित्य वाली बात तो जमने में आई कि भाई इतिहास से जुड़ी हुई किताबें हैं तो निश्चित रूप से इतिहास की जानकारी देगी। जैसे मेगस आपके चाणक्य की रचना अर्थशास्त्र है तो उसमें मौर्यकालीन प्रशासन, मौर्यकालीन व्यवस्था का उल्लेख मिलता है। लेकिन धार्मिक ग्रंथ जो है वो इतिहास के स्रोत कैसे हुए, तो जितने भी धार्मिक ग्रंथ है उनमें उस समय की सामाजिक गतिविधियों का वर्णन मिलेगा, उस समय किस प्रकार का समाज हुआ करता था, किस प्रकार के रीति रिवाज, परंपराएं, ये सारी चीजें आपको देखने को मिलेगी। जैसे हम महाभारत पढ़ते हैं तो महाभारत एक धार्मिक ग्रंथ है, धार्मिक ग्रंथ के साथ साथ भारतीय इतिहास नहीं वरन पूरे विश्व का एक सबसे बड़ा महाकाव्य है, जिसमें उस जमाने के भारतीय महाजनपदों का उल्लेख मिलता है। हमें जानकारी मिलती है कि मत्स्य जनपद जो है वो किस प्रकार का था, हस्तिनापुर कौन सा साम्राज्य था, और उस समय जो है वो राजाओं की किस प्रकार की एक तरह से व्यवस्थाएं होती थी, किस प्रकार की सैन्य व्यवस्था होती थी, वो सारी चीजें आपको इन ग्रंथों में मिलता है। वेद जब हम पढ़ते हैं तो वेदों में ज्ञान के अलावा भी इतिहास से संबंधित जानकारियां मिलती है बहुत सारी, कि किस प्रकार जो वैदिक काल में स्त्रियों की स्थिति थी, किस प्रकार शिक्षा की व्यवस्था थी। तो ऐसी बहुत सारी चीजें हमें ऋग्वैदिक कालीन और वैदिक सभ्यता की जो है वो वेदों से जानकारी मिलती है। तो धार्मिक ग्रंथों में भी धर्म के अलावा इतिहास की भी बहुत सारी चीजें आपको जानने को मिलेगी। तो धार्मिक ग्रंथों में ये सारे हम पढ़ेंगे। ऐतिहासिक ग्रंथों में जो राजाओं के दरबारी विद्वान हुए, विशेषतः प्राचीन काल में अगर हम देखें तो इस ऐतिहासिक महाकाव्यों में सबसे बड़ा नाम जो है वो अर्थशास्त्र का आता है, या पंचतंत्र जो विष्णु शर्मा की है, मुद्रा राक्षस जो विशाख दत्त की है, इन सब में एक सब्जेक्ट के साथ साथ जैसे हम अर्थशास्त्र की बात करें तो ये राजनीति का एक महाकाव्य नहीं, राजनीति के साथ साथ एक ऐतिहासिक ग्रंथ भी इसको हम मान सकते हैं। जैसे मुद्रा राक्षस है तो एक नाटक नहीं है वो, मुद्रा राक्षस में आपको गुप्तकालीन बहुत सारी व्यवस्थाओं का वर्णन मिलेगा। पंचतंत्र है तो पर्यावरण की जानकारी मिलती है, प्रकृति की जानकारी मिलती है। प्रकृति के साथ साथ उस समय जैसे गुप्त काल में ये लिखी गई तो गुप्त काल की बहुत सारी घटनाओं का उल्लेख इस ग्रंथ में मिलता है। तो ये सारी चीजें हमें इतिहास को जानने में बड़ी मदद करती है। साहित्य के बाद में दूसरा जो महत्वपूर्ण पार्ट है इतिहास जानने के स्रोत के रूप में, वो है आपके विदेशी यात्रियों का विवरण। विदेशी यात्रियों का विवरण, विदेशी यात्रियों का विवरण। बहुत सारे विदेशी इतिहासकार भारत आए, इन विदेशी इतिहासकारों को हम पढ़ेंगे, जैसे मेगस्थनीज है। मेगस्थनीज ने कौन सी किताब लिखी, उस किताब में क्या जानकारी मिलती है। अच्छा, एक प्रश्न विदेशी इतिहासकारों में यहाँ से इस प्रकार पूछा जाता है कि मेगस्थनीज किसके काल में आया और वो कहाँ का था, या फायान किसके काल में आया, वेनसांग किसके काल में, ये ऐसे प्रश्न जो बार बार आपको देखने को मिलेंगे। तो ये जितने भी विदेशी इतिहासकार हैं, मेगस्थनीज है, वेनसांग है, वेनसांग, फायान है, फायान, इत्सिंग है, इन सब के बारे में हम चर्चा करेंगे और इनकी रचनाओं के बारे में। और तीसरा जो स्रोत है वो है पुरातात्विक स्रोत। पुरातात्विक स्रोत, पुरातात्विक स्रोत ये बड़ा महत्वपूर्ण पार्ट होता है इतिहास को जानने के लिए। पुरातात्विक स्रोत में जो सिक्के, शिलालेख, मुद्राएं, ताम्रपत्र लेख, ये सारी चीजें पुरातात्विक स्रोत में हम शामिल कर सकते हैं। अभिलेख, जितने भी प्राचीनतम अभिलेख है, विशेषतः अशोक के अभिलेख बड़े महत्वपूर्ण है। सिक्के या मुद्राएं, है ना, सिक्कों से भी बहुत सारी जानकारियां मिलती है। जैसे समुद्रगुप्त का सिक्का मिला है वीणा बजाते हुए, तो उस सिक्के से ये जानकारी मिलती है कि समुद्रगुप्त निश्चित रूप से माँ सरस्वती का या माँ वागीश्वरी का अनन्य भक्त था, या समुद्रगुप्त संगीत का प्रेमी था, वीणा बजाने में दक्ष था। ये ऐसी बहुत सारी जानकारियां मिलती है। सिक्के, शिलालेख, अभिलेख, है ना, ताम्रपत्र लेख, ये सारी चीजें एक तरह से इतिहास को जानने के लिए बड़ी महत्वपूर्ण और कारगर साबित होती है। तो इनको बारी वाइज क्रमबद्ध तरीके से हम एक सीक्वेंस से इनको सबको हम पढ़ेंगे। सबसे पहले हम पढ़ेंगे धार्मिक साहित्य। धार्मिक साहित्य जो सनातन संस्कृति और हिंदू धर्म से संबंधित है, साथ साथ इन ग्रंथों में इतिहास की भी जानकारियां मिलती है। तो धार्मिक साहित्य में क्या क्या चीजें हैं वो हम चर्चा करेंगे। देखिए, सबसे पहला जो पार्ट है ये है आपके धार्मिक साहित्य। धार्मिक साहित्य, धार्मिक साहित्य। और धार्मिक साहित्य में जो सबसे पहली चीज पढ़ेंगे वो हम पढ़ेंगे वेद। धार्मिक साहित्य जब भी आता है तो सबसे पहला जो नाम आता है वो आता है वेदों का। तो सबसे पहली चीज हम पढ़ेंगे वेद। वेदों से जुड़ी हुई बहुत सारी चीजें जो है वो एग्जाम में पूछी जाती है कि वेद क्या है, किसके द्वारा लिखे गए, है ना, कितने हैं, और अलग-अलग वेदों में जो अलग-अलग जानकारियां हैं वो भी एग्जामिनर जो है वो पूछता है। ठीक है, पहले तो इसका थोड़ा सा मैं बेसिक बता देता हूं। वेद एक संस्कृत का शब्द है, विद, संस्कृत भाषा का एक शब्द है विद या विद धातु। इस विद धातु से वेद शब्द जो है ये बना हुआ है, जिसका मतलब होता है ज्ञान।
वेद का तात्पर्य क्या है? ज्ञान, यानी जानना। तो निश्चित रूप से ये तो कंफर्म है कि वेद जो है वो ज्ञान के अथाक महासागर है। इनमें ज्ञान की बातें मिलती है, है ना, ज्ञान के साथ साथ इतिहास की भी बातें मिलती है। वेद जो है, इन वेदों की संख्या है चार। वेद कुल कितने हैं? तो वेदों की संख्या है चार। हम बेसिकली ये सारी चीजें जानते हैं कि वेद कितने हैं, तो वेद है चार। और ये चार वेद कौन कौन से वो भी हमें पता होना चाहिए। तो चार वेद आपको पता होना चाहिए। सबसे प्राचीनतम जो वेद है वो है ऋग्वेद, ऋग्वेद। दूसरा जो वेद है वो है यजुर्वेद, यजुर्वेद। तीसरा जो वेद है वो है सामवेद, सामवेद। और चौथा और सबसे बाद का जो वेद है वो है अथर्ववेद, अथर्ववेद। तो वेदों की कुल संख्या है चार। अब देखिए वेदों की रचना, वेदों के रचयिता, अक्सर यह प्रश्न जो है वो पूछ लिया जाता है कि वेदों के रचयिता कौन है। वैसे तो अपने सनातन संस्कृति में ऐसी मान्यता है कि वेद जो है ब्रह्मा जी के आदि मुख से लिखे गए, लेकिन इतिहास में मैंने आपको बताया कि ये चीजें स्वीकार नहीं है, इतिहास में कोई प्रमाण होना चाहिए। तो प्रमाण के आधार पर यह माना जाता है कि वेदों की रचना किसके द्वारा की गई, इसका तो कोई प्रमाण है नहीं। एक जो लास्ट वेद है अथर्ववेद, उसके रचनाकार का उल्लेख मिलता है कि कोई अथर्वा अंगिरस नाम का ऋषि था, उसके द्वारा ये वेद लिखा गया। बाकी तीन वेद, ऋग्वेद, यजुर्वेद और सामवेद जो मुख्य वेद है, इनके रचयिता का कोई उल्लेख नहीं मिलता है। लेकिन संकलनकर्ता, यहां एक प्रश्न आता है, संकलनकर्ता, संकलनकर्ता, इन वेदों को एक पुस्तक का दर्जा या संकलन करने का काम जो है ये किया गया था महर्षि कृष्णन द्वैपायन वेद व्यास के द्वारा। वेदों के संकलनकर्ता कौन है? तो वेदों के संकलनकर्ता है महर्षि कृष्णन द्वैपायन वेद व्यास। ये नाम आपको ध्यान रखना है, महर्षि कृष्णन द्वैपायन वेद व्यास, कृष्णन द्वैपायन वेद व्यास। वेदों के संकलन करता है महर्षि कृष्णन द्वैपायन वेद व्यास। इन्होंने वेदों का संकलन किया था। तो यहाँ वेदों से संबंधित बेसिक बात हो गई। इन चारों वेदों को हम पढ़ेंगे। वेद का तात्पर्य ज्ञान, वेदों की संख्या चार, ठीक है, ऋग्वेद, यजुर्वेद, सामवेद और अथर्ववेद। रचयिता का कोई उल्लेख नहीं है। भारतीय संस्कृति में, सनातन संस्कृति में ऐसा कहा गया है कि ब्रह्मा जी के मुख से लिखे गए, ठीक है। संकलन करता आपको ध्यान रखना है महर्षि कृष्णन द्वैपायन वेद व्यास जी। अब ये जो चारों वेद है, इन चारों वेदों में क्या-क्या जानकारियां मिलती है, ये सारी चीजें हम देखेंगे। तो देखिए एक चीज और ध्यान रखना, एक प्रश्न आता है वेद त्रयी, वेद त्रयी, वेद त्रयी में कौन-कौन से वेद शामिल है। अब चारों वेदों के ऑप्शन आपको मिलेंगे, है ना। सीधा प्रश्न आएगा कि वेद त्रयी में कौन-कौन से वेद है, ऋग्वेद, यजुर्वेद, सामवेद, अथर्ववेद, है ना। या प्रश्न आ जाएगा कि वेद त्रयी में कौन सा वेद शामिल नहीं है, क्योंकि चार वेद है लेकिन त्रयी मतलब तीन चीजें हैं, वेद त्रयी में मतलब तीन ही वेद है। तो शुरुआत के तीन वेद जो है, ये तीन वेद वेद त्रयी कहलाते हैं। कौन कौन से? तो अथर्ववेद को छोड़ करके बाकी के तीनों वेद, यानी ऋग्वेद, ऋग्वेद, यजुर्वेद, यजुर्वेद और सामवेद, ये जो तीन वेद है इनको तीनों वेदों को कहा जाता है वेद त्रयी। ठीक है, वेद त्रयी में ये तीन ही वेद शामिल है, तो कौन सा शामिल नहीं है? अथर्ववेद। चौथा बच गया अथर्ववेद। ये जो अथर्ववेद है ये वेद त्रयी में शामिल नहीं, ये बाद का वेद है। ठीक है, तो मुख्य जो तीन वेद है वो आपको ध्यान रखना, ऋग्वेद, यजुर्वेद, सामवेद। और सीधा प्रश्न था कि वेद त्रयी में कौन सा शामिल नहीं है, तो इसका सीधा जवाब आपको ध्यान रखना है अथर्ववेद वेद त्रयी में नहीं है। ये तीन वेद जो है वो वेद त्रयी में है। मुख्यतः चार वेद है, लेकिन बाद का वेद जो है वो अथर्ववेद, वो वेद त्रयी में शामिल नहीं है। अब इन चारों वेदों में क्या-क्या जानकारियां मिलती है अक्सर पूछ लिया जाता है। तो सबसे पहले हम पढ़ते हैं ऋग्वेद। पहला जो वेद है यह है ऋग्वेद। ऋग्वेद से जुड़े हुए कौन-कौन से प्रश्न जो है वो बनते हैं वो थोड़ा सा देख लेते हैं। देखिए, पहला प्रश्न तो यही आता है कि ऋग्वेद जो है इसका तात्पर्य क्या है। हर वेद का एक अर्थ निकलता है, जैसे सामवेद संगीत से संबंधित है, यजुर्वेद जो है यज्ञों से संबंधित है, अथर्ववेद कर्मकांडों से संबंधित है। वैसे ही ऋग्वेद जो है एक तरह से ऋचाओं का संग्रह है, ऋचाओं का संग्रह। ऋग्वेद का तात्पर्य है ऋचाओं का संग्रह। पहला प्रश्न तो आपको यह ध्यान रखना है, ऋग्वेद का तात्पर्य क्या है? ऋचाओं का संग्रह। ऋग्वेद जो है ये सबसे प्राचीनतम वेद है। चारों वेदों में सबसे प्राचीन वेद कौन सा है? तो चारों वेदों में सबसे प्राचीन वेद है आपके ऋग्वेद, सबसे प्राचीनतम वेद। चारों वेदों में सबसे प्राचीनतम वेद कौन सा है? तो सबसे प्राचीनतम वेद है आपके ऋग्वेद, जिसका तात्पर्य ऋचाओं का संग्रह। ऋचा क्या है तो मैं आपको बता दूं, संस्कृत के जो श्लोक है उनको ऋचाएं कह सकते हैं। संस्कृत के जो श्लोक होते हैं, है ना, तो इस वेद में आप देखोगे तो अलग-अलग देवताओं के लिए अलग-अलग श्लोक लिखे गए हैं, ऋचाएं लिखी गई, इसलिए इसका नाम पड़ गया ऋचाओं का संग्रह। सबसे बड़ी बात, यह सबसे प्राचीनतम वेद है। सबसे नवीनतम कौन सा है? तो अथर्ववेद। और सबसे प्राचीनतम वेद कौन सा है? तो ऋग्वेद। ये सबसे प्राचीनतम वेद है। इस ऋग्वेद की कुछ बेसिक बातें आपको ध्यान रखनी है। ऋग्वेद में कुल दस मंडल है, दस मंडल, एक हजार अट्ठाईस इसमें सूक्त है, एक हजार अट्ठाईस सूक्त। अब ये है क्या तो थोड़ा सा मैं आपको बता दूंगा। और दस हजार चार सौ बासठ ऋचाएं हैं, दस हजार चार सौ बासठ ऋचाएं हैं। कई बार दस हजार चार सौ बावन या पांच सौ बावन भी आती है, लेकिन मुख्य ऋचाओं की संग्रह जो है, संख्या जो है वो दस हजार चार सौ बासठ है। दस मंडल मतलब इसके दस अलग अलग पार्ट है, एक हजार अट्ठाईस इसमें अध्याय है और इतने इसमें श्लोक है। ऋचाओं का मतलब इतने श्लोक है। अब इसमें आपको ध्यान रखना है सर्वाधिक जो ऋचाएं हैं, सर्वाधिक ऋचाएं, सर्वाधिक ऋचाएं ऋग्वेद में सर्वाधिक ऋचाएं जो वो किसके लिए लिखी गई है? तो सर्वाधिक ऋचाएं इंद्र के लिए लिखी गई। कितनी लिखी गई है? तो दो सौ पचास ऋचाएं। इंद्र के लिए कितने श्लोक लिखे गए हैं? दो सौ पचास ऋचाएं। तो अब यहां से प्रश्न पूछा जाता है कि ऋग्वेदिक कालीन, ऋग्वेद के दौरान या ऋग्वेदिक कालीन सभ्यता में सबसे प्रसिद्ध देवता कौन से थे? तो आपको ध्यान रखना ऋग्वेद के काल में सबसे प्रसिद्ध जो देवता थे, ख्याति प्राप्त देवता कौन थे? इंद्र थे। ऋग्वेदिक कालीन, ऋग्वेदिक कालीन प्रसिद्ध देवता। ऋग्वैदिक कालीन सबसे प्रसिद्ध देवता कौन थे? तो ऋग्वैदिक कालीन सबसे प्रसिद्ध देवता थे भाई इंद्र। ठीक है, इंद्र के लिए कितनी ऋचाएं? 250 ऋचाएं, ये आपको ध्यान रखना। तो ऋग्वेद जो है ये श्लोकों का संग्रह है, सबसे प्राचीन वेद है। 10 मंडल, 1028 सूक्त और 10,462 इसमें कुल ऋचाएं हैं। ठीक है, अगला वेद जो है यह है आपके यजुर्वेद। दूसरा जो वेद है उसका नाम है यजुर्वेद। तो दूसरा वेद पढ़ते हैं हम यजुर्वेद। यजुर्वेद, यजुर्वेद, ठीक है, इसके बारे में थोड़ा सा देख लेते हैं यजुर्वेद के बारे में। देखिए यजुर्वेद जो है मुख्यतः इसमें जो बेसिक चीज आपको ध्यान रखनी, इस वेद में आपको यज्ञों की जानकारी मिलेगी, यज्ञों के मंत्रोच्चार का, मंत्रों का उल्लेख, कौन से यज्ञ के दौरान किस मंत्र का प्रयोग करना चाहिए। ऐसा थोड़ी कि, कि कोई सा भी यज्ञ करे कोई सा भी फिक्स मंत्र है, है ना। वाजपेयी यज्ञ के अलग मंत्र होते हैं, राजसूय यज्ञ के अलग मंत्र होते हैं, अश्वमेध यज्ञ के अलग मंत्र और श्लोक होते हैं। तो कौन सा यज्ञ कब किया जाना चाहिए, उस पर कौन से मंत्र बोलना चाहिए, ये सारी चीजें आपकी यजुर्वेद में मिलेगी। अब देखिए यजुर्वेद जो है इसके दो भाग हैं। कितने भाग हैं? दो भाग। और दो भाग कौन कौन से हैं? तो एक तो है इसका कृष्ण यजुर्वेद, कृष्ण यजुर्वेद, कृष्ण यजुर्वेद, कृष्ण यजुर्वेद, और दूसरा है शुक्ल यजुर्वेद, शुक्ल यजुर्वेद। अब यहां शुक्ल यजुर्वेद में एक प्रश्न बनता है, ये जो शुक्ल यजुर्वेद है इसे वाजसनेयी संहिता भी बोलते हैं। वाजसनेयी संहिता, किस वेद को वाजसनेयी संहिता कहा जाता है? तो वो कौन सा वेद है? वो है आपके शुक्ल यजुर्वेद। अब इसकी खास बात क्या है, शुक्ल यजुर्वेद जो है ये एकमात्र ऐसा वेद है जो गद्य और पद्य दोनों शैली में लिखा गया है, गद्य प्लस पद्य शैली। और गद्य और पद्य शैली, एक बार सब इंस्पेक्टर में, राजस्थान पुलिस का जो सब इंस्पेक्टर का पेपर हुआ उसमें हिंदी में यह प्रश्न आया था कि गद्य और पद्य शैली की सामूहिक जो शैली है वो क्या कहलाती है, तो वो कहलाती है चंपू शैली। हम देखते हैं कि कोई भी किताब, कोई भी ग्रंथ, कोई भी शिलालेख या तो गद्य शैली में होता है या पद्य शैली में होता है, लेकिन बहुत सारी ऐसी चीजें हैं जो गद्य और पद्य दोनों में लिखी गई। तो गद्य और पद्य का मिश्रण क्या कहलाता है? चंपू शैली। ये राजस्थान पुलिस का जो सब इंस्पेक्टर का पेपर हुआ था, सब इंस्पेक्टर, ठीक है, थानेदार का जो पेपर हुआ था, उसमें यह प्रश्न आया था हिंदी में कि गद्य और पद्य की सामूहिक शैली क्या कहलाती है, मिश्रित शैली क्या कहलाती है, चंपू शैली। अब जब हम इंडियन हिस्ट्री आगे पढ़ेंगे, समुद्रगुप्त के काल में एक प्रशस्ति लिखी गई, प्रयाग प्रशस्ति, प्रयाग प्रशस्ति, प्रयाग प्रशस्ति जो हरिसेन के द्वारा लिखी गई थी समुद्रगुप्त के काल में। इस प्रयाग प्रशस्ति को भी आप देखोगे तो गद्य और पद्य दोनों शैली में, यानी चंपू शैली में है। तो कौन सा वेद चंपू शैली में है? यजुर्वेद। यजुर्वेद का कौन सा भाग? शुक्ल यजुर्वेद। यजुर्वेद कितने भागों में है? दो भागों में। यजुर्वेद में है क्या? यज्ञों के मंत्रों का उल्लेख मिलता है यजुर्वेद में, ठीक है। चलिए यजुर्वेद के बाद में तीसरा जो वेद है यह है आपके सामवेद। ये कई बार प्रश्न आता है सामवेद का, सामवेद, सामवेद। इसका जो बेसिक प्रश्न आज तक पूछा गया है वो यही है। एक चीज तो आपको जो सबसे ज्यादा एग्जाम में पूछी गई वो मैं आपको बता दूं, इसे भारतीय संगीत का जनक कहा जाता है। इस वेद में संगीत का उल्लेख मिलता है, इस वेद में संगीत का उल्लेख मिलता है, इस वेद में संगीत, संगीत का उल्लेख मिलता है। और संगीत का उल्लेख होने के कारण इसे भारतीय संगीत का क्या कहा जाता है? जनक कहा जाता है। इसे भारतीय संगीत का जनक, भारतीय संगीत का जनक कहा जाता है। किस वेद को भारतीय संगीत का जनक कहा जाता है? तो वो है आपके सामवेद। किस वेद को भारतीय संगीत का जनक कहा जाता है? तो भारतीय संगीत का जनक कहा जाता है सामवेद को। ऋग्वेद में ऋचाओं का संग्रह, यजुर्वेद में यज्ञों की जानकारी, सामवेद में संगीत की जानकारी, इसलिए भारतीय संगीत का जनक कहा जाता है। ठीक है, वैसे एक भारत में एक ऋषि हुए भरत मुनि, भरत मुनि, भरत मुनि, और इनकी एक किताब है नाट्य शास्त्र। जब हम संगीत पढ़ते हैं और गीत पढ़ते हैं, संगीत पढ़ते हैं, वाद्य यंत्र पढ़ते हैं, तो नाट्य शास्त्र का नाम आता है। भरत मुनि जो है, इस भरत मुनि को नाट्य शास्त्र का, संगीत का, ड्रामा का, म्यूजिक का, सबका जनक माना जाता है। तो भारत में म्यूजिक, ड्रामा और, अ, जो रिदम है, इनका धुन का जनक माना जाता है भरत मुनि को। और नाट्य संगीत पर जो सबसे महत्वपूर्ण पुस्तक है वो नाट्य शास्त्र है, लेकिन संगीत का जो सबसे महत्वपूर्ण ग्रंथ है, प्राचीन ग्रंथ है, वो सामवेद है। इसलिए सामवेद को क्या कहा जाता है? भारतीय संगीत का जनक कहा जाता है। क्या कहा जाता है? भारतीय संगीत का जनक कहा जाता है। चलिए लास्ट वेद बचता है और वो है आपके अथर्ववेद। अंतिम वेद कौन सा है? अंतिम वेद है आपके अथर्ववेद। अथर्ववेद चौथा वेद, लास्ट वेद, अंतिम वेद, और वो है आपके अथर्ववेद। पहला प्रश्न तो यही आता है कि सबसे नवीनतम वेद कौन सा है? प्राचीनतम ऋग्वेद है तो सबसे नवीनतम, सबसे नवीनतम वेद, सबसे नवीनतम वेद कौन सा है? अथर्ववेद। सबसे नवीनतम यानी सबसे बाद का वेद, सबसे बाद का वेद, सबसे बाद का वेद, सबसे बाद में कौन सा वेद लिखा गया? तो अथर्ववेद लिखा गया। एकमात्र वेद जिसके रचयिता का उल्लेख है, एकमात्र वेद चारों वेदों में एकमात्र वेद जिसका, जिसके रचयिता का उल्लेख है, जिसके रचयिता, रचयिता की जानकारी है। बाकी तीनों वेद किसने लिखे, कब लिखे, इसका कोई उल्लेख नहीं है, लेकिन इस वेद के जो रचयिता है, इस वेद के रचयिता की भी जानकारी मिलती है। और इस वेद के जो रचयिता है वो है आपके अथर्वा ऋषि, अथर्वा और अंगिरस ऋषि, अथर्वा वे अंगिरस ऋषि, अंगिरस ऋषि। तो अथर्वा नाम के ऋषि के द्वारा लिखा गया, इसलिए इस वेद का नाम पड़ गया अथर्वा वेद। क्या नाम पड़ गया? अथर्ववेद। अब इस वेद में क्या जानकारी मिलती है? तो एक प्रश्न आता है, किस वेद को भौतिकवादी वेद कहा जाता है? इसे भौतिकवादी वेद कहा जाता है। इसे भौतिकवादी वेद, भौतिकवादी वेद कहा जाता है। किस वेद को भौतिकवादी वेद कहा जाता है? तो वो वेद है आपके अथर्ववेद। भौतिकवादी वेद इसलिए क्योंकि इसमें समाज की जो आपके जो कर्मकांड है, इन कर्मकांडों का उल्लेख मिलता है। जैसे आपके जादू टोना, बंगाली बाबा आपने देखा होगा ना, खोया प्यार वापस लौटाए, है ना, सौतन से छुटकारा पाए, मनचाहा प्यार हासिल करे, है ना, वशीकरण करे, ये जो घटनाएं हैं, कर्मकांड जो है, है ना, मंत्र वशीकरण, ये जो है ना, इनका उल्लेख मिलता है अथर्ववेद में। ठीक है, कर्मकांडों का उल्लेख, कर्मकांडों का उल्लेख किस वेद में कर्म कांडों का उल्लेख मिलता है? तो वो वेद है आपके अथर्ववेद। कौन सा वेद है? अथर्ववेद। ठीक है, तो ये चार वेद हो गए। चारों वेदों की बेसिक चीजें जो एग्जाम में पूछी जाती है वो मैं, मैंने आपको लिख दी, ढंग से इनको पढ़ लेना। अब देखिए, वेदों के साथ में दो चीजें और ध्यान रखनी है। एक आता है वेद और एक आता है उपवेद। जैसे वेद लिखे गए वैसे ही उपवेद भी लिखे गए। वेदों के साथ साथ आपको ध्यान रखना उपवेद। चलिए, उपवेद, उपवेद, जितने वेद उतने ही उपवेद। उपवेदों की संख्या कितनी है? तो उपवेद कुल है चार। वेद कितने हैं? वेद भी चार है, तो उपवेद कुल कितने हैं? कुल चार। उपवेदों की कुल संख्या कितनी है? चार। कौन कौन से नाम ध्यान रखना है बेसिकली, कौन कौन से उपवेद है ये आपको ध्यान रखना है। चार उपवेद कौन कौन से हैं? तो जैसे वेद हमने पढ़े ऋग्वेद, यजुर्वेद, सामवेद और अथर्ववेद, वैसे ही चार उपवेद होते हैं। ये चारों उपवेद आपको ध्यान रखने कौन कौन से हैं। पहला है आपके आयुर्वेद। पहला जो उपवेद है वो कौन सा है? आयुर्वेद। और इस आयुर्वेद में आपको पता है आयुर्वेदिक चिकित्सा की जानकारी मिलती है। दूसरा है शिल्पवेद, शिल्पवेद निर्माण कार्य की जानकारी। तीसरा है धनुर्वेद, इसमें धनुर्विद्या की जानकारी, धनुर्वेद, धनुर्वेद। और चौथा है आपके गंधर्व वेद, गंधर्व वेद। ये चार उपवेद हैं। नाम नाम ध्यान रखना, इनका कोई प्रश्न नहीं आता, प्रश्न आएगा तो इतना आएगा, उपवेद कितने हैं तो आपको ध्यान रखना है चार उपवेद। आयुर्वेद में चिकित्सा प्रणाली, भारत की सबसे प्राचीनतम चिकित्सा प्रणाली कौन सी है? आयुर्वेद चिकित्सा प्रणाली है। आचार्य धन्वंतरी का नाम सुना होगा, धन्वंतरी को इस वेद का जनक माना जाता है। और आयुर्वेदिक चिकित्सा के जनक भी कौन माने जाते हैं? तो आयुर्वेदिक चिकित्सा के जनक भी आचार्य धन्वंतरी। शिल्प वेद का मतलब स्थापत्य कला या निर्माण कार्य की जानकारी।
कोई भी निर्माण कार्य होता है तो उसका एक वास्तुशास्त्र होता है कि भाई किस हिसाब से इसका निर्माण होगा, है ना। तो वो शिल्पवेद। धनुर्वेद, इसमें आपके शस्त्रों का उल्लेख मिलता है। धनुर्विद्या प्राचीन काल में एक तरह से शस्त्र हुआ करते थे, है ना। ये जो आज राफेल वगैरह ये थोड़ी हुआ करते थे, पहले तो धनुर्विद्या होती थी, हम रामायण महाभारत में देखते हैं। और गंधर्व वेद, गंधर्व एक विवाह का भी प्रकार होता है, ठीक है। कुल मिलाकर के उपवेदों की संख्या कितनी है, तो उपवेद है आपके चार, वेद भी चार, उपवेद भी कितने, चार। तो धार्मिक साहित्य में वेद हो गए, उपवेद हो गए। वेद और उपवेद के बाद में अगली जो चीज है ये है आपके उपनिषद। उपनिषद अगली जो चीज है ये है आपके उपनिषद। उपनिषद के बारे में जो दो तीन चीजें पूछी जाती है वो थोड़ा सा देख लेते हैं। उपनिषद, जैसे वेदों का अर्थ हमने देखा, वैसे उपनिषदों का अर्थ भी हम देखेंगे। उप का मतलब होता है पास, निषद का मतलब बैठना, ठीक है। पास में बैठ करके जो शिक्षा ग्रहण की जाती है, पास बैठ करके, निकट बैठ करके शिक्षा ग्रहण करना, ये उपनिषदों का मतलब होता है, शिक्षा ग्रहण करना, पास में बैठ करके शिक्षा ग्रहण करना एक तरह से उपनिषद प्रणाली होती है। प्राचीन काल में गुरुकुल की ये व्यवस्था होती थी, जो राजकुमार होते थे या शिक्षा ग्रहण करने के लिए जब वो जाते थे शिक्षा ग्रहण करने के लिए तो गुरु के आश्रम में जाते थे, गुरु के पास में बैठ करके शिक्षा ग्रहण करते थे, वही उपनिषद प्रणाली है, ठीक है। उपनिषद साहित्य भी है, तो उपनिषदों में ग्रंथ भी लिखे गए, तो आपको ध्यान रखना है। उपनिषदों की कुल कितनी संख्या है, तो उपनिषद जो है ये है आपके कुल कितने, 108। वेदों की संख्या कितनी है, चार। उपवेद कितने हैं, चार। और उपनिषदों की संख्या कितनी है, तो उपनिषद कुल है 108। 108 नाम याद नहीं रह पाएंगे, ना कहीं पे उल्लेख मिलता है, लेकिन तीन चार नाम आपको ध्यान रखने हैं, ठीक है। इनमें से मुख्यतः 10 और 12 जो है वो मुख्य उपनिषद माने जाते हैं। इनमें से दो तीन नाम आपको ध्यान रखने हैं। देखिए एक चीज तो आपको ध्यान रखनी, उपनिषद जो है ये वेदों के बाद में लिखे गए, इसलिए इन्हें वेदांत भी कहा जाता है। क्या कहा जाता है, वेदांत। इन्हें वेदांत कहा जाता है। वेदों के बाद में लिखे गए इसलिए ये क्या कहलाता है, वेदांत। तो किन धार्मिक साहित्यों को वेदांत कहा जाता है, तो आपको ध्यान रखना उपनिषद जो है इन्हें वेदांत कहा जाता है, क्योंकि वेदों के बाद में ये लिखे गए इसलिए ये क्या कहलाते हैं, वेदांत कहलाते हैं। उपनिषदों की संख्या कितनी है, तो कुल 108 उपनिषद है। इन 108 में आपको दो तीन नाम ध्यान रखने हैं। पहला जो नाम ध्यान रखना है वो है बृहदारण्यक उपनिषद। बृहदारण्यक उपनिषद, बृहदारण्यक उपनिषद, बृहदारण्यक उपनिषद।
जो प्रश्न आता है वो यही आता है कि सबसे बड़ा उपनिषद कौन सा है? 108 उपनिषदों में सबसे बड़ा उपनिषद कौन सा है? तो बृहदारण्यक उपनिषद है। ये सबसे बड़ा उपनिषद है, यह सबसे बड़ा उपनिषद है, सबसे बड़ा उपनिषद है। सबसे बड़ा उपनिषद कौन सा है? बृहदारण्यक उपनिषद। एक नाम है आपके मांडुक्य उपनिषद, मुंडको अलग है, यहां आपको ध्यान रखना है, और एक है मांडुक्य। तो मुंडक और मांडुक्य में अंतर है, और यहीं पे एग्जाम में आपको ध्यान रखना है, गलती हो जाती है। मांडुक्य अलग, मुंडक अलग, ठीक है। मुंडक वाला जो प्रश्न सबसे इंपॉर्टेंट है वो मैं अभी बताऊंगा आपको। मांडुक्य उपनिषद, इसका प्रश्न आपको ये ध्यान रखना है कि ये सबसे छोटा उपनिषद है, सबसे छोटा उपनिषद। सबसे बड़ा बृहदारण्यक। वृहद से आपको पता चलता है, वृहद का मतलब ही क्या होता है? बड़ा। तो वृहद जिसमें नाम आए वो सबसे बड़ा उपनिषद। मांडुक्य मतलब बिल्कुल सबसे छोटा उपनिषद, सबसे छोटा उपनिषद, सबसे छोटा उपनिषद। अच्छा, उपनिषद किसने लिखे इसका भी कोई वर्णन नहीं है, ठीक है। अलग अलग उपनिषद अलग अलग व्यक्तियों के द्वारा लिखे गए, लेकिन वेदों के बाद में लिखे गए, इसलिए ये क्या कहलाते हैं? वेदांत कहलाते हैं। अब जो सबसे इंपॉर्टेंट उपनिषद जहां से आज तक सर्वाधिक प्रश्न आता है वो है आपके मुंडक उपनिषद। मुंडक उपनिषद, मुंडक उपनिषद। और इसको अगर हम संधि कर देंगे तो ये हो जाएगा मुंडको उपनिषद। मांडुक्य अलग है और मुंडको उपनिषद अलग है, ठीक है, एक ही बात है। मुंडको उपनिषद, मांडुक्य अलग है, इसमें आपको ध्यान रखना। मुंडक उपनिषद लिख दो चाहे मुंडको उपनिषद लिख दो, दोनों को मिला करके, ठीक है। अब इसका जो प्रश्न आता है वो ये है, भारतीय राष्ट्रीय प्रतीक जो है सारनाथ स्तंभ। इस सारनाथ स्तंभ में जो एक लाइन लिखी गई है सत्यमेव जयते, जिसका मतलब क्या होता है? सत्य की ही जीत है, सत्य की ही जीत है। और बिल्कुल सही बात है, सत्य की ही जीत होती है अंततः, है ना। असत्य की हार होती है, अधर्म की हार होती है, सत्य अंततः जीतता है। तो सत्यमेव जयते इसी उपनिषद से लिया गया। यह प्रश्न सर्वाधिक पूछा जाता है, इसी उपनिषद से लिया गया है। ये प्रश्न सबसे इंपॉर्टेंट है, ध्यान रख लेना। सर्वाधिक पूछा जाता है कि सत्यमेव जयते जो है वो कौन से उपनिषद से लिया गया है, तो सत्यमेव जयते आपके मुंडक उपनिषद से लिया गया है, ठीक है। और इसमें यह आपको ध्यान रखना है, मांडुक्य अलग है, मुंडक अलग है, ठीक है, दोनों अलग अलग है भाई, ध्यान रखने वाली बात ये है, ठीक है। चलिए इसके बाद में देखिए, उपनिषदों के बाद में अगले जो धार्मिक ग्रंथ है वो है पुराण। पुराण, पुराण जैसे वेद है वैसे ही पुराण है, ठीक है। पुराणों के बारे में क्या क्या ध्यान रखना है वो थोड़ा सा देख लेते हैं। पुराण जो है, पुराणों के रचयिता का उल्लेख मिलता है कि ये किसके द्वारा लिखा गया। और पुराणों के रचयिता के बारे में ये कहा जाता है कि दो ऋषि थे, बाप बेटे थे, एक का नाम लोमहर्ष और दूसरे का नाम उग्रश्रवा। इन दोनों पिता और पुत्रों ने मिलकर के पुराणों की रचयिता की रचना की थी। तो पहली चीज तो पुराणों के रचयिता, पुराण किसके द्वारा लिखे गए, तो पुराणों के रचयिता थे लोमहर्ष व उग्रश्रवा। लोमहर्ष व उग्र श्रवा। पुराणों के रचयिता कौन थे? तो पुराणों के रचयिता थे भाई लोमहर्ष वे उग्र श्रवा ऋषि। इनके द्वारा पुराण जो है ये लिखे गए। अगला प्रश्न, पुराणों की कुल संख्या कितनी है? तो हर चीज की संख्या आपको ध्यान रखनी है, वेद, उपवेद, उपनिषद, इन सब की संख्या ध्यान रखनी है। वैसे ही पुराणों की संख्या भी आपको ध्यान रखनी है। पुराणों की संख्या कितनी है? तो पुराणों की संख्या है अठारह। कुल कितने पुराण है? अठारह। वेद जैसे चार है, उपवेद जैसे चार है, उपनिषद एक सौ आठ है, वैसे ही पुराणों की संख्या कितनी है? अठारह। सबसे प्राचीन पुराण जो सर्वाधिक प्रश्न पूछा गया वो यही है, सबसे प्राचीनतम पुराण कौन सा है? तो सबसे प्राचीनतम पुराण है आपके मत्स्य पुराण। सबसे प्राचीनतम पुराण, प्राचीनतम मत्स्य पुराण। इन अठारह पुराणों में सबसे प्राचीनतम पुराण कौन सा है? तो सबसे प्राचीनतम पुराण है आपके मत्स्य पुराण। ये सर्वाधिक पूछा जाता है। पुराणों की संख्या अठारह, रचयिता लोमहर्ष वे ऋषि उग्र श्रवा, और सबसे प्राचीनतम पुराण कौन सा है? तो मत्स्य पुराण। अब इनमें से दो तीन ऐसे पुराण हैं जिनमें अलग-अलग राजवंशों की, क्योंकि इतिहास की भी जानकारियां मिलनी चाहिए, तो अलग-अलग राजवंशों की भी जानकारियां इन पुराणों में मिलती है। कौन-कौन से पुराण है जिनमें अलग-अलग राजवंशों की जानकारी मिलती है? तो जैसे एक पुराण है आपके मत्स्य पुराण, जो सबसे प्राचीनतम है। इस मत्स्य पुराण में दक्षिण भारत का एक राजवंश था आंध्र सातवाहन वंश। कौन सा राजवंश था? आंध्र सातवाहन वंश। इसी आंध्र सातवाहन वंश का उल्लेख मिलता है मत्स्य पुराण में। आंध्र सातवाहन राजवंश, आंध्र सातवाहन वंश का उल्लेख दक्षिण भारत में दक्षिण के स्वामी के रूप में आंध्र सातवाहन का राजवंश का शासन था। महाराष्ट्र में एक जगह है प्रतिष्ठान या पैठन, ये आंध्र सातवाहन शासकों की राजधानी हुआ करती थी। इस राजवंश की खास बात यह है कि इसमें जितने भी राजा हुए वो ज्यादातर अपने माता के नाम से जाने गए। जैसे गौतमी का बेटा हुआ तो गौतमी पुत्र सातकर्णी, ठीक है, है ना, तो गौतमी पुत्र सातकर्णी के रूप में वो लोकप्रिय हुआ। तो आंध्र सातवाहन वंश की जानकारी मिलती है कौन से पुराण में? मत्स्य पुराण में। इसके बाद में देखिए दूसरा पुराण जो है जो किसी राजवंश की जानकारी देता है वो है वायु पुराण। वायु पुराण, वायु पुराण। इस वायु पुराण में आप देखोगे गुप्त वंश की जानकारी मिलती है। कौन से राजवंश की? गुप्त राजवंश की। प्राचीन भारतीय इतिहास का जो गोल्डन टाइम रहा था, क्लासिक युग, गुप्त राजवंश, जिसके काल में भारत कभी सोने की चिड़िया हुआ करता था। इस गुप्त वंश का उल्लेख आपको ध्यान रखना है। गुप्त वंश की जानकारी हमें कौन से पुराण से मिलती है? वायु पुराण से मिलती है। यही गुप्त राजवंश भारतीय इतिहास का, प्राचीन भारतीय इतिहास का क्या रहा था? स्वर्ण काल रहा था, गोल्डन एरा रहा था, एक तरह से गोल्डन एरा है ना। कई बार प्रश्न आता है प्राचीन भारतीय इतिहास का स्वर्ण काल किस राजवंश को कहा जाता है? तो वो गुप्त राजवंश। और इस गुप्त वंश की जानकारी कहां पर मिलती है? वायु पुराण में मिलती है। कहां पर मिलती है? वायु पुराण में। तीसरा पुराण है आपके विष्णु पुराण। विष्णु पुराण, विष्णु पुराण। और इस विष्णु पुराण में जिस राजवंश की जानकारी मिलती है वो है मौर्य वंश। भारतीय इतिहास का ये भी एक बड़ा शानदार युग रहा था मौर्य वंश, जिसके दो राजा तो बड़े शानदार रहे, है ना। चंद्रगुप्त मौर्य जो इसका संस्थापक था, 322 ईसा पूर्व में घनानंद को हरा करके राजा बनता है, और पूरे भारतीय इतिहास का जो सबसे महान राजा था ग्रेट किंग अशोक, इसी राजवंश का चंद्रगुप्त मौर्य का पोता हुआ। तो मौर्य वंश की जानकारी मिलती है हमें कहाँ से? मौर्य वंश की जानकारी या मौर्य वंश का उल्लेख एक तरह से विष्णु पुराण में मिलता है। कौन से पुराण में मिलता है? विष्णु पुराण में मिलता है। तो पुराण आपको ध्यान रखना है, उपनिषद आपको ध्यान रखना है, वेद आपको ध्यान रखने हैं, उपवेद आपको ध्यान रखने हैं। ये जो सारी चीजें हैं ये धार्मिक ग्रंथों में है, ठीक है। धार्मिक ग्रंथों में दो चीजें और है, और वो है महाकाव्य। महाकाव्य दो महाकाव्य हैं, दोनों महाकाव्य आपको ध्यान रखने हैं। कौन कौन से महाकाव्य हैं? महाकाव्य, इन महाकाव्यों की अलग अलग जानकारियां भी आपको ध्यान रखनी है। महाकाव्य, भारतीय इतिहास में महाकाव्यों की संख्या कितनी है? तो महाकाव्य है आपके दो। कुल कितने महाकाव्य हैं? तो महाकाव्यों की संख्या है कुल दो। कुल दो। कुल महाकाव्य कितने हैं? तो दो महाकाव्य। कौन कौन से? रामायण व महाभारत। कौन कौन से महाकाव्य है? तो रामायण व महाभारत। इन दोनों महाकाव्यों के बारे में हम चर्चा करेंगे, रामायण की भी चर्चा करेंगे और महाभारत की भी चर्चा करेंगे। सबसे पहले रामायण की बात कर लेते हैं। रामायण पहला जो महाकाव्य है यह है रामायण। रामायण भगवान श्री राम का जो जीवन चरित्र है वो किस महाकाव्य में मिलता है? रामायण में। मर्यादा पुरुषोत्तम श्री राम, श्री राम का जीवन चरित्र, श्री राम का जीवन चरित्र, जीवन चरित्र। भारतीय इतिहास में किसी व्यक्ति को आदर्श माना जाता है, कोई परिपूर्ण व्यक्ति था तो वो श्री राम था, ठीक है। रामायण के रचयिता, रामायण के रचयिता कौन है? तो रामायण के रचयिता है आपके महर्षि वाल्मीकि। रामायण किसके द्वारा लिखी गई थी? तो रामायण महर्षि वाल्मीकि के द्वारा लिखी गई थी। किसके द्वारा लिखी गई थी भाई? वाल्मीकि के द्वारा लिखी गई। महर्षि वाल्मीकि की महत्वपूर्ण रचना है रामायण। देखिए इस रामायण में कुल सात खंड है। कितने खंड है? सात खंड, अलग अलग सात खंड है, ठीक है, जिनको सात कांड भी कहते हैं। क्या कहते हैं? सात कांड। जैसे भगवान श्री राम का जब जन्म हुआ उसको बोलते हैं बाल कांड। भगवान राम जब वनवास गए तो उसको अरण्य कांड। जहां भगवान श्री राम और हनुमान जी महाराज का मिलन हुआ उसको बोलते हैं सुंदर कांड। जहां बाली का और सुग्रीव का मिलन होता है उसको बोलते हैं किष्किंधा कांड, है ना। तो अलग अलग सात कांड है, ये आपको ध्यान रखना है। रामायण में कुल श्लोक है चौबीस हजार। रामायण महाकाव्य में कुल कितने श्लोक है? तो श्लोकों की संख्या है चौबीस हजार।
रामायण में कुल कितने श्लोक है? तो श्लोकों की संख्या है चौबीस हजार। इस रामायण ग्रंथ में शुंग वंश की जानकारी मिलती है। कौन से वंश की जानकारी मिलती है? शुंग वंश। शुंग वंश भारतीय इतिहास का जो राजवंश हुआ था, इस शुंग वंश का उल्लेख मिलता है आपके रामायण महाकाव्य में। ठीक है, ब्राह्मण वंश था शुंग वंश, इसका उल्लेख मिलता है आपके रामायण महाकाव्य में। रामायण के बाद में जो सबसे बड़ा महाकाव्य है ये देख लेते हैं, और सबसे बड़ा महाकाव्य है विश्व का महाभारत। महाभारत, महाभारत, महाभारत के बारे में देख लेते हैं। महाभारत के रचयिता, सबसे पहली चीज तो आपको ध्यान रखनी है किसके द्वारा महाभारत जो है वो रची, रची गई। तो रचयिता है महर्षि वेदव्यास। महर्षि वेदव्यास। ये कहा जाता है कि वेदव्यास जी ने इसकी रचना की थी, लेकिन लेखन का काम महाभारत के जो लेखक थे वो श्री गणेश जी थे। व्यास विरचिता गणेश लिखिता, तो गणेश जी महाराज जो है रामायण के लेखक माने जाते हैं, जबकि रचयिता कौन है? महर्षि वेदव्यास जी है। महाभारत विश्व का सबसे बड़ा महाकाव्य, विश्व का सबसे बड़ा महाकाव्य, दुनिया का सबसे बड़ा महाकाव्य कौन सा है? तो दुनिया का सबसे बड़ा महाकाव्य महाभारत, विश्व का सबसे बड़ा महाकाव्य। अब देखिए जो सबसे इंपॉर्टेंट प्रश्न इस ग्रंथ का पूछा गया है, महाभारत की जब रचना शुरू हुई तो शुरुआत में इसका नाम महाभारत नहीं था, शुरुआत में इसका नाम जय संहिता था, फिर भारतवर्ष पड़ा और फिर इसका नाम महाभारत पड़ा। तो इसका प्राचीन नाम सबसे ज्यादा पूछा गया, यही इंपॉर्टेंट प्रश्न है जो बार बार एग्जाम में पूछा गया है। प्राचीन नाम, महाभारत का प्राचीन नाम, तो महाभारत का प्राचीन नाम था जय संहिता। महाभारत का प्राचीन नाम क्या था? तो महाभारत का प्राचीन नाम था भाई जय संहिता। ये नाम आपको ध्यान रखना है। शुरुआत में इसका नाम महाभारत नहीं था, शुरुआत में इसको क्या कहा जाता था? जय संहिता कहा जाता था। क्या कहा जाता था? जय संहिता। ये महाभारत का प्राचीन नाम था, ये आपको ध्यान रखना है। अब देखिए महाभारत जो है इसमें कुल श्लोक है एक लाख, कुल श्लोक एक लाख। रामायण में चौबीस हजार है और इसमें कुल श्लोकों की संख्या कितनी है? एक लाख श्लोक है। और एक लाख श्लोक होने के कारण इसे क्या कहा जाता है? सत सहस्त्र संहिता कहा जाता है। क्या कहा जाता है? सत सहस्त्र संहिता। महाभारत का नाम है सत सहस्त्र संहिता। सत का मतलब सौ, सहस्त्र का मतलब हजार और संहिता का मतलब ग्रंथ। ऐसा ग्रंथ जिसमें सौ हजार यानी एक लाख श्लोक हो, उसको हम क्या कह सकते हैं? महाभारत कह सकते हैं। क्या कह सकते हैं? महाभारत। इस ग्रंथ में महाभारत युद्ध का भी वर्णन है। इसी ग्रंथ का एक पार्ट है भगवत गीता, जिसमें यह कहा जाता है कि कर्म करते रहो, कर्म की बात की गई है। कर्मण्येवाधिकारस्तु मा फलेषु कदाचन, कर्म करते रहो, फल की इच्छा मत करो। ये जो प्रसिद्ध संदेश भगवान श्री कृष्ण ने दिया था वो महाभारत के मैदान में ही दिया था। महाभारत की लड़ाई जो कुरुक्षेत्र की लड़ाई हुई, उसी कुरुक्षेत्र की लड़ाई में जब अर्जुन युद्ध नहीं कर पाता है अपने परिवार के सदस्यों के विरुद्ध, दोस्तों के विरुद्ध, है ना, सगे संबंधियों के विरुद्ध, तब भगवान वासुदेव श्री कृष्ण जो है वो कहते हैं कि कर्मण्येवाधिकारस्तु मा फलेषु कदाचन, है ना, है ना, यदा यदा ही धर्मस्य ग्लानि भवति भारतम अभ्युत्थानम है धर्मस्य तदा आत्मनं सृजाम्यहम्। जब जब ये पृथ्वी संकट पे आएगी तब तब भगवान जो है वो किसी ना किसी रूप में अवतार लेंगे और दुष्टों का संहार करेंगे। और, अ, महाभारत के भी इस, अ, भीषण संहार में हम देखते हैं कि भगवान जो है, कृष्ण जो है, बाकायदा नेतृत्व करते हैं और अधर्म को पराजित करके धर्म की जीत जो है वो करवाते हैं। तो महाभारत में गीता जो है वो शामिल की गई है, गीता में कर्म की बात की गई है। महाभारत की जो लड़ाई है वो हुई थी कुरुक्षेत्र के मैदान में, कुरुक्षेत्र के मैदान में। और कुरुक्षेत्र का मैदान है आपके कहाँ पर? हरियाणा। और ये जो युद्ध था ये 18 दिनों तक चला था। कितने दिनों तक चला था भाई? 18 दिनों तक ये युद्ध जो है कुरुक्षेत्र के मैदान में लड़ा गया, जिसमें एक तरफ कौरव थे, कौरव, और एक तरफ हम जानते हैं कि पांडव थे। और अंततः भगवान श्री कृष्ण ने पांडवों का नेतृत्व किया और ज-, एक तरह से धर्म की जो जीत होती है। तो ये दो महत्वपूर्ण महाकाव्य हैं, ठीक है। तो ये धार्मिक ग्रंथ आज की क्लास में हमने पढ़े। धार्मिक ग्रंथों के बाद में अगली क्लास में हम पढ़ेंगे ऐतिहासिक ग्रंथ। तब तक के लिए धन्यवाद, जय हिंद।